दरभंगा यूनिवर्सिटी की ओर से डिस्टेंस मोड के BA part 1, part 2, part 3 के अलावा Bcom part 2, Bcom part 3 के अगर आप छात्र हैं, इसके अलावा BLIS के भी अगर आप छात्र हों छात्राएं हैं तो आपका यहाँ से असाइनमेंट जारी कर देगा। ऐसे में आपको असाइनमेंट अपने मोबाइल में कैसे डाउनलोड करना है, अगर आप असाइनमेंट डाउनलोड कर चुके हैं और आपका असाइनमेंट ओपन नहीं हो रहा है तो आप उसे ओपन कैसे करेंगे, इस वीडियो के अंदर ये भी बताएंगे कि आपको असाइनमेंट लिखने का सही तरीका क्या है, कम समय में आप सही तरीके से असाइनमेंट लिखकर अच्छे अंक कैसे प्राप्त करेंगे, सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर बताएंगे। तो वीडियो को आप लास्ट देखिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। डायरेक्ट लिंक मिलेगा, क्लिक करके आप इस पेज पे आएंगे। जिस भी क्लास के आप छात्र हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं Bcom Part 2 के अगर आप छात्र हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपका यहाँ से ऑटोमेटिक डाउनलोड होना आपके मोबाइल फ़ोन में शुरू हो जाएगा। फिलहाल मेरे में डाउनलोड है, मैं दूसरे आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देखते हैं कि ये BA Hindi part 1 का है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर इसे डाउनलोडिंग हो चुका है। इसको मैं यहाँ से ओपन करता हूँ। बट अगर आप ओपन करते हैं तो आपका यहाँ से ओपन क्यों नहीं होता है, तो वीडियो को आप कंटिन्यू देखिए ओपन आपका कैसे होगा। तो आप यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, थोड़ा लेट से ओपन होता है। तो आप यहाँ पर देखते हैं कि ये ओपन हो चुका है, आपको यहाँ पर सारी जानकारी दिख रही है। आप आसानी तरीके से आप असाइनमेंट लिख सकते हैं। मैं आपको बता दूँ असाइनमेंट आपको ओपन क्यों नहीं हो रहा था, उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाएंगे या डायरेक्ट उस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, क्लिक करके यहाँ पर आएंगे और इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद जब आप ओपन करेंगे तो जो भी आपको वहाँ से अलाउ करने के लिए बोला जाएगा उसे आप अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद फिर से आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद अगर आपको शो नहीं कर रहा, इस तरह का आ रहा, तो आप इसे इस तरह से रीलोड करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं मैं रीलोड कर रहा हूँ, तो रीलोड करने के बाद आपको यहाँ पर शो करने लगेगा। फिलहाल ये जो है वर्ड में डाउनलोड हुआ था, तो मैं इसे ओपन करता हूँ। तो किसी एक पर क्लिक कर दिया, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखते हैं कि इस तरह से ओपन होके आ गया। तो बड़े आसान तरीके से आप इसे लिख सकते हैं। तो आपको असाइनमेंट लिखने का सही तरीका क्या है, तो इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, सो आप यहाँ पर देखते हैं। इस वीडियो को देखिए, इसमें आपको पूरी जानकारी बताई गई है असाइनमेंट लिखने का कंप्लीट प्रोसेस, आपको कैसे लिखना है, किस तरह से लिखा जाता है। आसानी से इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, मैं आपको बता चुका हूँ। तो इस तरह से आप असाइनमेंट को डाउनलोड करेंगे और लिखने का सही तरीका क्या है वो भी मैं आपको बता चुका हूं। एंड आपको अगर आपको ओपन नहीं हो रहा है जो आप डाउनलोड करते हैं वो भी मैं आपको बता चुका हूं। फिर भी आपके मन में क्वेश्चंस डाउट्स बनते हैं तो नीचे कमेंट कीजिए या डायरेक्टली हमें इंस्टा पर मैसेज कीजिए, हम आपका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों फिर से मिलते हैं किसी और दिन किसी और बढ़िया वीडियो के साथ।